संधि विच्छेद दो शब्दों से मिलकर बना होता है, जिसमें पहला शब्द संधि होता है और दूसरा शब्द विच्छेद होता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि संधि का अर्थ होता है जुड़ना और विच्छेद का अर्थ होता है अलग होना या पृथक होना। तो इस तरह से दोस्तों, संधि विच्छेद का अर्थ होता है दो शब्दों की संधि को फिर से अलग अलग करने को संधि विच्छेद कहते हैं। मतलब संधि का विच्छेद हो रहा है, यानी संधि अलग अलग हो रही है। और आज हम इस वीडियो में हिमालय शब्द के संधि विच्छेद के बारे में जानेंगे और हम जानेंगे कि हिमालय में कौन सी संधि होती है। तो मेरे अच्छे मित्र बनने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी वाले बेल आइकन को दबा दें। दोस्तों, हिमालय जो शब्द होता है उसका संधि विच्छेद हिम प्लस आलय होता है, यानी हिमालय का संधि विच्छेद हिम प्लस आलय। और हिमालय शब्द के अंदर संधि दीर्घ संधि होती है। एक बार फिर से बता देते हैं कि हिमालय शब्द का संधि विच्छेद हिम प्लस आलय होता है और हिमालय में संधि दीर्घ संधि होती है। इसके अलावा दोस्तों, परीक्षा में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण संधि विच्छेद शब्दों के बारे में बात कर लेती हैं। तो ऐसे संधि विच्छेद जो शब्द होते हैं वह कुछ इस तरह से हैं। नंबर वन, हिमालय। दोस्तों, हिमालय शब्द का संधि विच्छेद हिम प्लस आलय होता है, यानी हिम प्लस आलय मिलकर हिमालय बनता है। इसका नियम होता है ए प्लस आ मिलकर आ बना होता है। दोस्तों, हिमालय जो शब्द होता है उसके अंदर संधि दीर्घ संधि होती है। नंबर टू है उज्जवल। दोस्तों, उज्जवल शब्द का संधि विच्छेद उद प्लस जवल होता है। इसका नियम होता है तय या द जब जय से मिलता है तो आधा जय और पूरा जय बनता है। उज्जवल शब्द के अंदर संधि व्यंजन संधि होती है। नेक्स्ट है रामायण। दोस्तों, रामायण शब्द का संधि विच्छेद राम प्लस अयन होता है, यानी इसके अंदर जो नियम है वह ए प्लस ए मिलकर आ बना होता है। रामायण शब्द के अंदर संधि दीर्घ संधि होती है। नंबर फोर है पवन। दोस्तों, पवन शब्द का संधि विच्छेद पो प्लस अन होता है, यानी पो प्लस अन मिलकर पवन बना होता है। इसका नियम है ओ का औ हो जाता है, यानी जब पो प्लस अन का संधि किया जाता है तो ओ का औ हो जाता है। तो इस तरह से पवन बनता है। पवन शब्द में संधि अयादि संधि होती है।
नेक्स्ट है नंबर फाइव, महर्षि। दोस्तों, महर्षि शब्द के अंदर महाप्लस ऋषि संधि विच्छेद होता है, यानी महर्षि का संधि विच्छेद महाप्लस ऋषि होता है। इसके अंदर जो नियम होता है वह आ प्लस री होता है, यानी आ प्लस री मिलकर अर बनता है। महर्षि शब्द के अंदर संधि गुण संधि होता है। तो इस तरह से दोस्तों हमने इस वीडियो में संधि विच्छेद के बारे में अच्छी जानकारी हासिल की है। आशा है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप ऐसा ही अध्ययन करना चाहते हैं तो आज ही चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप कमेंट में बताना कि आप किस संधि शब्द के बारे में जानना चाहते हैं।